ताजा तकन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें नवस्कार महुं फिरोज हास्मी मुंबई के पूरे में पिम्प्री चिंचवाड में एक ऐसी घटना घटी जिसे सुनकर हर कोई दहल उठा रविवार को पिंपरी चिंचवार के नूर महले में एक महिला ने अपनी दो बेटी और एक बेटे को पहले हत्या कर दी और फिर बाद में खुद आत्मेहत्या कर ली तीनों बच्चों को एक नायलान के रसी से लटकाने के बाद दूसरे कमरे में जाकर चाकू से अपनी आत्मे हत्या कर लिए मामला काफी दहलाने वाली है एक माने अपने तीन बच्चों को पहले हत्या कर दी और फिर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली जो जानकारी सामने आई है वो यह है घर में तंगी के कारण माने यह कदम उठाई है करनाटक के रहने वाले हैं चार दिन पहले नूर महले में आये थे रहने के लिए बच्चों का पिता अकरम बागवान पूरो में फल बेशते थे काम की तलास में अकरम जैसे ही घर से बाहर गए तब ही लगभग आड़ बजे अलफिया जोया जियान को लाइलान की रसी से बांध कर माने मासूम बच्चों की हत्या कर दी और अकरम जब काम धूड कर वापिस आया तो घर के दरवाजा बन था काफी देर तक दरवाजा खटटाया मगर दरवाजा नहीं खुला पुल पुलिस जाच में जूटी है हत्या तंगी के कारण हत्या किया है या हत्या के पीछे कोई राज है इसकी अभी असपर्ष्ट नहीं हुआ है पुलिस जान बीन कर रही है लेकिन ये मामला दहला देने वाली घटना है एक माने अपने हत्या तो की ही लेकिन अपने तीन अब रोग को देखने के लिए देखते रहें प्रहार टाइम कर दो कि अगया है